आज के इस पाठ में हम जानेंगे निविदा क्या है। अक्सर हमने समाचार पत्रों में छपा देखा है और इसे सरकारी गैर सरकारी दोनों ही तरह की संस्थाएँ जारी कर सकती हैं और ये उन लोगों के लिए सूचना होती है जो उनके द्वारा बताए, जो सूचना में दिए बताए गए कार्य को कर सकते हैं। सरकारी कार्यालयों या गैर सरकारी प्रतिष्ठानों द्वारा सामान आपूर्ति या निर्माण ऑब्लिक मरम्मत आदि कार्य करने के लिए उस कार्य को संपन्न कर सकने वाले व्यक्तियों या प्रतिष्ठानों को सूचना देने के लिए समाचार पत्रों में उससे संबंधित जो आमंत्रण प्रकाशित किया जाता है उसे निविदा कहते हैं। अब इसका जो प्रारूप होता है, किस तरह से एक निविदा लिखी जाती है, तो सबसे ऊपर आप लिखेंगे जिस संस्था ने इस सूचना को जारी किया है उसका नाम और ऊपर पता, और उसके बाद हम लिखेंगे जो भी क्रमांक हैं पत्र का, जो इस पत्र का क्रमांक है वो लिखेंगे। और उसके बाद निविदा की सूचना, निविदा प्रस्तुत करने की तारीख, समय, निविदा खोलने की प्रक्रिया और निर्देश, कार्य पूरा पूरा करने की समय सीमा और अनुमानित लागत और शर्तों का भी उल्लेख किया जाएगा। अंत में निविदा जारी जो कर रहा है उस अधिकारी के पद का उल्लेख भी करना होता है। निविदा को कैसे लिखा जाता है इसको हम एक उदाहरण के साथ यहाँ समझेंगे। तो जो इस निविदा को जारी कर रहा है, इस सूचना को जारी कर रहा है, उसका यहाँ हम पता लिखेंगे। उसके बाद पत्र का क्रमांक लिखेंगे, दिनांक लिखेंगे जिस तारीख को यह सूचना जारी की जा रही है, और निविदा सूचना की संख्या यहाँ लिखने के बाद फिर विवरण देंगे। राजस्थान के राज्यपाल महोदय की ओर से निम्न हस्ताक्षरकर्ता के कार्यालय में निम्नलिखित सामग्री की आपूर्ति हेतु मोहरबंद निविदाएँ आमंत्रित की जाती हैं। प्रपत्र प्राप्ति जो हमारी सूचना देने की तिथि है उससे आगे की तिथि होनी चाहिए, वो हमने लिखी 14 मार्च 2020। उसके बाद निविदा प्रेषण अंतिम तिथि 25 मार्च 2020 साय 5 बजे तक। और आपूर्ति की जाने वाली सामग्री का विवरण विवरण क्या क्या सामान आपको चाहिए, क्रम संख्या कॉलम बना दीजिए, सामग्री का विवरण, फिर अनुमानित राशि।
इस तरह से लिखेंगे। धरोहर राशि ये है, निविदा शुल्क ये है, आपूर्ति अवधि इतनी है। तो ये इस तरह से एक निविदा का विवरण हो गया। ये देने के बाद अब यहाँ पर हस्ताक्षर होंगे और नीचे पद लिखा जाएगा जिसने यह निविदा जारी की है, और यह है पद जिला शिक्षा अधिकारी नागौर। एक और निविदा देखते हैं, एक और उदाहरण। तो यहाँ प्रपत्र क्रमांक लिखा गया है, यहाँ दिनांक लिखी गई है और ऊपर जो हेडिंग डाली है हमने, यहाँ जो कार्यालय इस प्रपत्र को जारी कर रहा है, निविदा सूचना को जारी कर रहा है, उसका पता लिखा। उसके बाद ये जो सूचना संख्या है, अल्पकालीन निविदा सूचना संख्या, इसे हमने ऊपर इसी पते के नीचे लिखा है। और पिछली निविदा के उदाहरण में हमने देखा था, ये हमने यहाँ पर विवरण से पहले एकदम ऊपर लिखा था और उससे ऊपर हमने दिनांक और क्रमांक दोनों ही तरह से आप लिख सकते हैं। राजस्थान के राज्यपाल महोदय की उसके बाद जो भी आपका विवरण है यहाँ पर उसे देखें देंगे। राज्य राजस्थान के राज्यपाल महोदय की ओर से मैं डिफेक्ट लायबिलिटी अवधि के लिए राजस्थान सरकार के ए बी और सी श्रेणी के संवेदकों और केंद्रीय सरकार ऑब्लिक राज्य सरकार उनके अधिकृत संगठनों में पंजीकृत संवेदकों जो कि राजस्थान सरकार के ए बी सी श्रेणी के संवेदकों के समकक्ष हों, उनसे निर्धारित निविदा प्रपत्र में, यानी एक फॉर्म है जो आपको ऑनलाइन डाउनलोड करना पड़ेगा। निर्धारित निविदा प्रपत्र में ई प्रोक्योरमेंट प्रक्रिया हेतु ऑनलाइन निविदाएं आमंत्रित की जाती हैं। निविदा से संबंधित विवरण साइट का नाम दे दिया, इस पर उपलब्ध है। कुल निविदा के कार्य कितने हैं, एक या दो जो भी हैं, तो एक कार्य लिखा है। फिर इसमें अनुमानित लागत राशि कितनी होगी, तो ये राशि लिख दी, निविदा की लागत अनुमानित इतनी है। धरोहर राशि कितनी है, तो अनुमान अनुमानित लागत की दो प्रतिशत या तीन या आधा प्रतिशत जो भी है। ऑनलाइन निविदा फॉर्म मिलने की तारीख, अब जो भी तारीख आप डालेंगे इस तारीख से आगे की तारीख होनी चाहिए अगली, जैसे बारह तारीख लिखी है यहाँ तो छब्बीस यहाँ लिखी है तो उससे कुछ दिन आगे की होनी चाहिए। और समय भी दे दिया कि इतने बजे से इतने बजे ऑनलाइन फॉर्म अवेलेबल होगा। फिर उसके बाद लिखा है ऑनलाइन निविदा खोलने की कितनी तारीख है, तो ऑनलाइन आपको इसकी सूचना मिलेगी दो नवंबर को। तो यहाँ इस तरह से आप तारीख जब भी आप लिख रहे हैं, एग्ज़ाम में भी जब भी आप जिस दिन लिख रहे हैं उस दिन की तारीख यहाँ डालेंगे और उससे आगे की तारीख जो सूचना में डालेंगे। तो इस तरह से हमने देखा यहाँ पर ये पूरी सूचना देने के बाद यहाँ पे जो अधिकारी इस सूचना को जारी कर रहा है उसका पद लिखेंगे और हस्ताक्षर भी यहाँ इससे पहले लिख सकते हैं।
स्क्रीन पर आप देख सकते हैं एक और उदाहरण निविदा सूचना का। राजस्थान सरकार, राजस्थान कर बोर्ड कर बोर्ड अजमेर द्वारा जारी है। क्रमांक लिखा हुआ है बाएं साइड पे, दाएं साइड पे दिनांक और शीर्षक के बाद फिर विवरण और अंत में हस्ताक्षर हैं जो सूचना, जो अधिकारी इस सूचना को जारी कर रहा है। और एक और देखते हैं यहाँ जो अल्पकालीन निविदा सूचना है, इसमें भी क्रमांक, पत्र का क्रमांक बाईं साइड पे और दिनांक राइट साइड पे लिखी है और कॉलम बनाकर जो भी डिटेल्स हैं वो लिखे गए हैं। तो यहाँ हमने कुछ उदाहरण देखे। निविदा का प्रारूप लेखन आपको कुछ अन्य किताबों में अलग तरीके से देखने को मिल सकता है। NCERT की जो बुक्स हैं उनमें सब कुछ बाईं ओर आपको लिखा हुआ मिलेगा। तो ये आप अपने आप डिसाइड कीजिए। मुझे जो लगता है कि जो सबसे अधिक मान्य और सही प्रारूप है वही प्रारूप मैंने आपको यहाँ इस पार्ट में बताया है। आशा करती हूँ अब निविदा संबंधी आपका कोई संदेह भी होगा वो भी क्लियर हो गया होगा। धन्यवाद।